अब हम सोलवी प्रतिग्या पर आते हैं तो बाबसब द्वारा जो हमें सोलवी प्रतिग्या दिलाई गई है वो सोलवी प्रतिग्या है कि मैं जूट नहीं बोलूंगा जीवन में इनसान को सच ही बोलना चाहिए सच के सिवा कुछ नहीं बोलना चाहिए अब अगर हम अदालतों में देंके तो मैं तो क्योंके एडवोकेट हूँ वकील हूँ तो हम भी अदालत में जब कोई गवा आता है तो उसके कहते हैं कि भई आप इस बात की शपत लो कि मैं सच बोलूँगा सच के सिवा कुछ नहीं बोलूँगा ये सपत दिलाते हैं तो सच जीवन में बहुत महत्पून है जैसा मैंने अभी पीछे भी बताया जो पृतिग्या बाबसाब ने हमें दस पारमिता हैं जो बताईएं बारवी पृतिग्या मैं उसमें भी मैने सपते जो है ये एक पारमिता है और यहां भी जो जूट न बोलने जूट न बोलने का मतलब किसी भी तरह से हमारी वाणी पर इतना हमें कंट्रोल होना चीए कि हम किसी भी हालत में जूट ना बोलें ना किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर बोलें ना किसी बात को छुपा कर बोलें ना हम किसी की चुगली करें और नहीं हम बेवजे की बात करें तो ये जो है हमारी वाणी को शुद करने के लिए जो शील का मार्ग है शील के चौथे सिद् के अंतरगत जो शील का मार्ग आता है कि मैं जूट नहीं बोलूँगा उसी के लिए है और उसी के लिए पाली भाशा में भगवान बुद्ध ने हमें समझाया था मूसा वादा वेरमणी सिख्खा पदंग समाधियामी तो यह जो सोलमी पृतिग्या है वो जूट से दूर रह इस खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले